वेल्कम बैक भक्तों आपका स्वागत है हमारे वशी करण के इस एपिसोड में जी हाँ आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक और एपिसोड एक और वीडियो जिसमें आप जान सकते हैं कि कैसे आप अपनी पती को या फिर आप अपने प्रेमी को कैसे एक कागस की टुकडे स से वश में कर सकते हैं जी हां बहुत आसान तरीका है ये करने के लिए आपको देखना होगा हमारा पूरा विडियो लास्ट तक जी हां स्किप मत कीजिएगा क्योंकि मैं आपको बीच बीच में कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगी जिससे कि आपका ये उप्योग काम करेगा स दो घंटे के अंदर अंदर आप अगर अपने पती से या फिर अपने प्रेमी से कोई बात मनवाना चाहती है तो आप इस उपाय को जरूर कीजिएगा दो घंटे के अंदर अंदर आपके मन की मुराद पूरी हो जाएगी आपका प्रेमी आपकी हर बात मानेगा आपका पती अगर आपकी बात नहीं सुनता है तो वो तुरंत आपकी बात सुनेगा आईए आपको बताते हैं ये उपाय तो से पहले लेकिन सब्सक्राइब कर लीजे हमारे चैनल को जिहां बेल आइकन को दबा दीजेगा जिससे कि आपको नए वीडियो के अपडेट सबसे पहले मिलेंगे देहाद आसान उपाय है आपको बताते हैं कि कैसे आपको इसको करना है इसके लिए आपको वसे कागस की जरूरत है और आपको पैन की जरूरत है जी हाँ इससे आप एक कागस पर कर सकते हैं और साथ ही साथ आपको जरूरत पड़ेगी कुछ काली मिर्च के दानों की जी हाँ काली मिर्च के दाने से आप इस उपाय को कर सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि काली मिर्च से आप इसका कैसे उपयोग कर सकते हैं आपको बहुत सारे दाने नहीं लेने हैं आपको बस गिन के लेने हैं साथ दाने जी हाँ जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर काली मिर्च के साथ दाने लिये हैं और अब मैं आपको यह उपाय करना बताती हूँ इस तरह से आप एक कागस पर स्वास्तिक का चिन्ध बनाना है जी हाँ ऐसे इस तरह से आप स्वास्तिक का चिन्ध बना दीजे और आपको लिखना है अपने प्रीमी का नाम या अपने पती का नाम ठीक है जैसा कि मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पर आप लिख दीजे अपने पती का नाम और प्लस का साइन बनाईए और उस पर काली मिर्च को ऐसे रख दीजे और इस तरफ बनाईए आप अपना नाम तो जैसे कि यह मैंने लिख दिया आपका नाम यहाँ पर आपको अपना और अपने पती का नाम लिखना है इस तरह से उसके बाद आपको जब आपने ये दोनों चीज़ें लिखती हैं आपको नीचे लिखना है ओम काम देवाए वश्यम कुरू स्वाहा जी हाँ इस तरह से आप इस मंत्र को यहाँ पे लिख दीजिए और काली मिर्च के दानों को इसमें से उठा लीजिए आप अपने हाथ में रखिए काली मिर्च के दानों को इस तरह से और मंत्र जैसे की आप देख सकते हैं मैंने एक आगस पे मंत्र लिखा है इसी तरह से आप भी मंत्र को लिख लीजिए यहाँ पर आपके पती का नाम, यहाँ पर आपका नाम, बीच में जमा का चिन्द और नीचे यह मंत्र, मंत्र है ओम कामदेवाय वश्यम कुरू स्वाहा, कुरू स्वाहा है ओम कामदेवाय वश्यम कुरू स्वाहा, जी हाँ, अब हाथ में आपने रखी है साथ काली मिर्च, गिनके देखिए, पूरी साथ का लिमज होनी चाहिए, आपको ये उपाय करना है, जी हाँ, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये सिर्फ दो घंटे में काम करता है, तो आपको उसी हिसाब से इसको करना है, आपके पती देव, अगर शाम के समय घर पर आते हैं, आपके पती जब सब लोग सो जाते हैं, अगर आपके घर में लोग हैं, जो की जागते रहते हैं, तो दोपहर के समय जादा तर लोग सो जाते हैं, तो आपको क्या करना है, दोपहर के समय से करना है, उसके बाद आप शाम को जब आपके पती देव आपके घर आएं, वापस ऑफिस से, तो आप ये काम पुरा खतम कर सकती हैं. अब आपको क्या करना है? ये आपने काली मिर्च के दाने लिए, इनको आपको इस मंत्र को आपको पढ़ना है 55 बार, जी हाँ बहुत जादा बार नहीं पढ़ना है, सिर्फ 55 बार इस मंत्र को पढ़िए और उसके बाद आपको काली मिर्च को इस मंत्र के इसके उपर जहाँ पर आपने पती का नाम लिखा है, तो हर बार आपको मंत्र पढ़ना है, काली मिर्च को उठाना है, हाथ में रखना है, फिर यहाँ पे रख देना है इस तरह से आप पच्पन बार कीजिए, पच्पन बार में आपका जो ये कागज है, ये पूरी तरह से अभी मंत्रित हो जाएगा अब आपको क्या करना है, काली मिर्च लेनी है इसमें से, और इसमें से सारी काली मिर्च नहीं लेनी है, आपको पांच काली मिर्च लेनी है, और जब आपके पती घर वापस आएं, तो आप उन्हें कोई चाय में या पिर किसी खाने की चीज में आपको ये काली मिर्च कूट क काम हो जाएक जब आपको रात्तरी में दो जन लादेनी है यानिकि जब आप मत्र कड़ चुकी होंगी ते लाद काम आपको काम कर पूरा हो जाएक विसके विस्ते ही आप को शिर्प के लिग अपने पानी में प्रवाहित करना है जी हां आपके घर के असपास कोई भी पानी का स्रोत हो जल का स्रोत हो आप वहां पर जाके इसे प्रवाहित कर दें जल का स्रोत नहीं मिलता है अगर आपको तो आपको बेहत आसान तरीका है क्या करना है आपको अपने घर के पास में कोई भी ऐसी जगे ढूनिए जहां पर आपको कच्छी मिट्टी मिल जाए मतलब कि पक्का फर्ष नहीं हो जो कोई पौधा हो या फिर कुछ भी हो वहां पर आपको कागस में से काली मिर्ष निकालनी है और मिट्टी में दबा देनी है और इस कागस को आप मोड कर आप या तो फिर अपनी अलमारी में रख ले अगर आप अलमारी में नहीं रख सकती है अगर आपको लगता है कि कोई देख लेगा कोई आपसे पूछेगा कि इस मंतर का क्या मतलब है आपने इसका क्यों इस्तमाल किया तो आप क्या कर सकती है कि इस कागस को आप पानी में बहा दीजे यहां सबसे गीन क्या करना है अधि değild को आपको घर में ने किसी भी परतन या फिर किसी भी जग में आप पानी लीजे उसके अंदर के इसके मनत्र को या मुँद कीara मुद्स करीम ही काल है आपके पती अवा नुस्खा के हैं आजमाया उपाय है बाबा जी ने इस उपाय को पहले भी बहुत सारे लोगों के साथ किया है और उसको उन लोगों को इसका फायदा भी पहुंचा है तो आप भी से कीजिए और हमें जरूर बताईए हमारे वीडियो के कमेंट सेक्षन में लिख कर कि आपको इसका कितना तब तक के लिए आप हमारी चैनल के साथ जुड़े रहिए और आज का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद